हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के? और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप अच्छे होंगे। और स्वाभाविक है कि कुछ टेंशन भी डेफिनेटली होगी क्योंकि दो दिन बाद आपका एग्ज़ाम है। अब ऐसे में हमारे बीच में कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका किसी कारणवश मे बी ऐसा हो सकता है कि उनका निकम्मापना, मे बी ऐसा हो सकता है कि उनकी शायद तबीयत ख़राब हो गई होगी, मे बी ऐसा हो सकता है कि उनका बीच में कोई एग्ज़ाम आ गया है, है ना, पेंटिंग या किसी भी चीज़ का एग्ज़ाम आ गया है, तो इसलिए उनकी मैथमेटिक्स में कुछ खास तैयारी नहीं हो पाई है। और ऐसा हो सकता है किसी के साथ भी सीरियस कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, और शायद मैं भी आपकी जगह पे होता और इस सिचुएशन में होता, तो उस सब चीज़ को कंसिडर करते हुए मैं आपकी कोई कोई गलती नहीं निकाल रहा हूँ और आपको जेन्युइनली आपको हेल्प करने के लिए आप फ्रंट आ रहा हूँ। सो देखिए, आप आपके पास ज़्यादा समय नहीं है और ऐसे में लोग बहुत कुछ, जैसे यूट्यूब एक तरीके से आपको छोटे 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 बड़े बड़े बहुत सारे ट्रैप्स मिल जाएंगे, बस ये कर लो तो आप पास हो जाओगे, बस वो कर लो तो आप पास कर लोगे। और आप भी क्योंकि बच्चे हैं आप, और आप शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं और आप चाहते हैं कि बस एक कुछ मैं पाँच छः घंटे पढ़ लूँ या कुछ छः घंटे का एक वीडियो मिल जाए और आठ घंटे का एक वीडियो मिल जाए या ऐसा कुछ मिल जाए तो दो वीडियो करके मैं पास हो जाऊं, ऐसा कुछ होगा नहीं। देखो मैं आपको बता रहा हूँ, आपका एग्ज़ाम ख़राब हो जाएगा, इन लोगों का कुछ नहीं बिगड़ेगा। जो यूट्यूब पे लोग हैं, इनकी बिज़नेस, इनका जो रोज़गार है, इनकी जो वीडियोज़ हैं, इनके चैनल चलते रहेंगे, आपका कुछ है ना, इनका कुछ नहीं बिगड़ेगा, आपका ही बिगड़ेगा। तो इसलिए कोई शॉर्टकट नहीं है। बहुत ही सिंपल सी बात है यार कि आपके 38 क्वेश्चंस कुछ अराउंड पूछे जाएंगे बोर्ड एग्जाम्स में। आप अगर कुछ ऐसे 400 क्वेश्चंस या 300 क्वेश्चंस ऐसे कर लो आप कि जिनको करने से जो जो वो वाले क्वेश्चंस जो अक्सर करके बोर्ड्स में पूछे जाते हैं और जो है आज तक पूछते आए हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस जो पूछने लायक हैं उन सभी क्वेश्चंस की अगर आप प्रैक्टिस कर लें तो डेफिनेटली आपको उन 38 क्वेश्चंस में से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको आते होंगे और आप उनको करके अच्छे नंबर से पास हो सकते हो। यही एक तरीका है। तो अगले दो दिनों में मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग मेहनत करें। देखिए चार तारीख जो है वो निकल चुकी, पाँच तारीख निकल चुकी, छः तारीख निकल चुकी, और अभी ये मैं वीडियो रिलीज़ करूँगा, आप शायद शाम तक देखेंगे, रात तक देखेंगे। सो मैं मान के चल रहा हूँ कि आपके पास मोटे तौर पे एक तो सात तारीख बची है और एक आठ तारीख बची है। और मैं एक छोटी सी बात कहता हूँ कि हाँ, अब इन दो दिनों में इतना पॉसिबल भी है, हर तरीके से, हर एंगल से पॉसिबल है कि अगर आप सात और आठ तारीख में बारह बारह घंटे आप मेहनत से पढ़ाई करके, बिल्कुल ईमानदारी से अगर आप पढ़ाई कर लें बारह बारह घंटे, तो आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। ठीक है, मैं यही रहूँगा, आप मेरे से आके वापस बात भी करना, जो बातें मैंने इस वीडियो में कही हैं उसके ऊपर आप कमेंट करना, मुझसे बातचीत करना, ठीक है ना। तो मैं आपको एक यही बात बताऊंगा कि सात और आठ तारीख में आप बारह बारह घंटे का टारगेट रखो। और ये बारह बारह घंटे की मैं आपको मैं बात बताऊं कि बेसिकली आपको करना क्या है।
तीन तीन घंटे के चार सेशंस खत्म करने हैं आपको। बीच बीच में आप एक एक घंटे का ब्रेक ले सकते हो, ठीक है। और देखिए इतना तो आपको करना भी पड़ेगा, इतना तो आपको करना पड़ेगा, यानी कि 15 आवर्स की सिटिंग आपको मैनेज करनी पड़ेगी। थोड़ा ब्रेक आप बीच में ज़्यादा भी ले सकते हो, डेढ़ घंटे का भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको अपने दिमाग का इस्तेमाल करना है समझने में, क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। और यकीन मानिए जब आप पढ़ रहे हैं तो उस टाइम पे आप इधर उधर की कोई बकवास पे ध्यान मत दीजिए, क्योंकि आपको हमेशा एक टेम्पटेशन आती रहेगी, यार कोई ऐसी वीडियो आ जाए, कोई ऐसा कुछ पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे, कोई गेस पेपर ही दे दे जिससे कि मैं पढ़ के पास हो जाऊंगा। तो आप ऐसे एंड मोमेंट तक आप ऐसे ढूंढते रहोगे और यकीन मानो कि आप नौ तारीख को सुबह ये बोल रहे होगे, नौ तारीख की मॉर्निंग में आप ये बोलोगे कि यार मेरे को काश दो दिन मिल जाते तो मैं पास हो जाता। तो वो दो दिन आपके पास हैं, राइट। ऐसे ही बच्चों सात तारीख को और ऐसे ही आठ तारीख को भी आपको तीन तीन घंटे के, ठीक है, चार सेशंस करने हैं, ठीक है। और क्योंकि आप एंड मोमेंट पे पढ़ रहे हो तो एज सच आपको रिवीजन के लिए इतना ज़्यादा टाइम की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, क्योंकि जिस आदमी ने एक दिन पहले ही पढ़ा है उसको अब क्या ही रिवाइज करना है, ठीक है। सो आप रिवीजन मतलब जो है नोट्स से कर सकते हो, है ना, जो भी आप पढ़ोगे उसके नोट्स से आप रिवीजन कर सकते हो। अब इसमें आपको करना क्या है, है ना, बहुत ही सिंपलेस्ट आपको बता रहा हूं, आपको ये नहीं बता रहा हूं कि आपको ये किताब करनी है, ये क्वेश्चन करने हैं, कुछ नहीं। आंख बंद करके बच्चों, ठीक है। अब दो तरह के स्टूडेंट्स हैं, एक वो स्टूडेंट्स जिन्होंने ऐसा हो सकता है कि आठ चैप्टर पढ़ रखे हैं और चार चैप्टर आज तक पढ़े ही नहीं है, राइट है, बट मैं उसको ये नहीं कहूंगा कि वो चार चैप्टर छोड़ के चला जाए, ठीक है। या कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे दूसरे टाइप के जिन्होंने पूरा सिलेबस तो खत्म कर रखा है, है ना, एक बार तो चैप्टर पढ़ रखे हैं, एक बार तो चैप्टर पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो what I would say बच्चों कि आपको क्या करना है इन दो दिनों में, सात तारीख और आठ तारीख का प्लान बता रहा हूं मैं आपको। आपको सिंपली जाना है मेरे चैनल पे, है ना, cbseclass videos चैनल पे, राइट है। cbseclass videos चैनल पे जब आप जाओगे तो आप प्लेलिस्ट में जाना। अब देखिए मैं आपको यहां पे तीन प्लेलिस्ट हैं और तीनों प्लेलिस्ट के बारे में बताता हूं, ठीक है, तीनों प्लेलिस्ट के बारे में बताता हूं। एक तो ये प्लेलिस्ट है ट्वेल्थ मैथ्स बोर्ड्स मैराथन, ठीक है, जो अभी एक एट प्रेजेंट सीरीज चल रही है। एक आपकी जो प्लेलिस्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू सीरीज, ठीक है ना, इसके अंदर डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसको आप ना करो, है ना, रहने दो। इस पर्टिकुलर सीरीज से, है ना, ये जब आप खोलोगे, जब आप ये खोलोगे, इससे आपको क्या करना है, ठीक है, एक सेकंड, है ना। इस सीरीज में बस आपको क्या करना है, ये जो एंड में आप जाओगे तो आपको केस स्टडी क्वेश्चंस मिलेंगे, डेढ़ डेढ़ घंटे के दो सेशंस हैं, ठीक है ना। बट उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, देखिए इस पर्टिकुलर सीरीज में तो मैं आपको कहूंगा, देखिए आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। मैं फिर से बता देता हूं, फिर से बता देता हूं, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि अब शायद आपको कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल सीरीज है। तो मैं पहले आपको शॉर्ट में बताता हूँ बच्चों, है ना। हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के? उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग सब, अब देखिएगा बच्चों, बहुत ध्यान से देखिएगा, आप सीधा PLAYLIST पे जाएंगे, cbseclass videos पे। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि आपको जो है, आपको जो है बच्चों, बहुत ध्यान से देखना, आ, एक तो ये PLAYLIST मिलेगी आपको ट्वेल्थ मैथ्स बोर्ड मैराथन, ठीक है, ट्वेल्थ मैथ्स बोर्ड मैराथन। और थोड़ा सा आप अगर आप ऊपर जाओगे ना, फोन से आप देखोगे तो आपको एक ये PLAYLIST मिलेगी वन शॉट वाली, बोर्ड एक्सप्रेस, ठीक है। जिसने आज तक कोई चैप्टर बिल्कुल भी खोल के नहीं देखा है वो लोग डिटेल्ड वन शॉट देखना, राइट। तो जब आप इसको खोलोगे ना, जब आप इसको खोलोगे तो देखिए आपको कुछ इस तरीके की videos मिलेंगी, ठीक है। ये देखिएगा, <clears throat> आ, आ, मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूं, ठीक है। अब देखिएगा
रिलेशन फंक्शन वन शॉट ये।
ये इसमें से आप वो वाले चैप्टर निपटा लेना जो चैप्टर आपने आज तक नहीं पढ़े हैं, क्योंकि ये बिल्कुल बेसिक है, बिल्कुल बेसिक है। पर मान के चलिए जो चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ रखे हैं वो चैप्टर में अब आपको बेसिक तो पढ़ना नहीं है कि फॉर्मूला पढ़ना है या कुछ भी पढ़ना है। अब उन चैप्टर्स को, जिन चैप्टर्स को आपने पढ़ रखा है, राइट, उनको आप कौन सी वाली PLAYLIST से निपटाएंगे? बोर्ड मैराथन से। किससे निपटाएंगे बच्चों? बोर्ड मैराथन से, राइट, ठीक है। ये देखिए, ये बोर्ड मैराथन, इस बोर्ड मैराथन में अगर आप देखेंगे तो ये पहला मैंने मैट्रिसेस एंड डिटरमिनेंट दो चैप्टर करा रखे हैं। तो इन सभी सेशंस में दबा के क्वेश्चंस हैं, क्योंकि इस समय पे आपको सबसे ज्यादा क्वेश्चंस करने की जरूरत है। आप मैट्रिसेस एंड डिटरमिनेंट की थ्योरी पढ़ के क्या करोगे? तो थ्योरी भी पढ़ाई है, थ्योरी भी पढ़ाई है, तो आप यहां से खत्म करना matrices and determinants, relation and function and ITF, continuity and differentiability, AOD, ठीक है ना। अभी आज शाम को यहां पे 6 बजे इंटीग्रेशन स्टार्ट होगा, बट मैं आपको कहूंगा कि आप लाइव ना पढ़ें क्योंकि आपकी कुछ खास तैयारी नहीं है। आप अपने पेस पे विदाउट एनी डिस्टर्बेंस ये खत्म करते हुए चलें। इनमें से अगर कोई भी एक चैप्टर आपको ऐसा लगता है कि यार मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ रखा है, तो ऐसे ऐसे टाइम पे, हालांकि मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि जो चैप्टर आपने नहीं पढ़ रखा है उसको आप पढ़ो, बट स्टिल क्योंकि पेपर में कुछ तो पढ़ के जाना ही है, तो उसके लिए आप फिर क्या करेंगे, डिटेल्ड वन शॉट का सहारा लेंगे, ठीक है ना। क्लियर है क्या? तो यहां पे मैं क्या कह रहा हूं कि यहां पे मैं लिख रहा हूं कि भाई आ, ठीक है, फर्स्ट टाइमर जो चैप्टर आप पहली बार पढ़ रहे हैं, refer to detailed one shot, ठीक है। और अगर आपने पहले एक बार पढ़ रखा है और अब आपको रिवाइज और अच्छे से क्वेश्चन करने हैं तो सेकंड टाइमर जो है वो बोर्ड मैराथन वाली प्लेलिस्ट को प्रीफर करेंगे। अच्छा, चैनल पे आप एक प्लेलिस्ट आपको और मिलेगी, एक प्लेलिस्ट आपको और मिलेगी जो यहां पे है, right, most important PYQ series. मैं इस समय पे इसको इसलिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूं क्योंकि इसके अंदर डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं, राइट। ये एक तरीके से इंपॉर्टेंट बट डिफिकल्ट भी हैं। और ऐसे टाइम पे देखिए, पेपर में पूरा पेपर डिफिकल्ट नहीं आता, 15% पेपर आपका, जिसे मैंने कल भी बताया था, easy, 70% moderate, right, and 15% difficult. तो ये उन बच्चों के लिए बनाया था मैंने जिनको 80 आउट ऑफ 80 स्कोर करना है, राइट। बट अभी आपको 80 आउट ऑफ 80 स्कोर ना करने की जगह आपको फोकस करना चाहिए अच्छे नंबर से आप पास हो जाएं। तो आप ये डिफिकल्ट पोर्शन पे ध्यान ना दें, यानी कि इस प्लेलिस्ट पे आप इस प्लेलिस्ट को इग्नोर कर सकते हैं। और मेन आपके लिए जो प्लेलिस्ट है वो है बोर्ड मैराथन। और जहां तक मेरी उम्मीद है कि सभी बच्चे लगभग लगभग एक एक बार तो चैप्टर पहले पढ़ चुके हैं प्री बोर्ड्स में या कभी, तो ऑब्वियसली आप लोगों के लिए ये जो सीरीज है ये एक तरीके से सेवर है, मतलब ये आपको आपकी सिचुएशन से निकालेगी बच्चों, और बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के। देखिए पूरी बुक वन जो है मैंने चार लेक्चर में खत्म करी है, तो आप इसमें मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट खत्म करिए, इसमें रिलेशन फंक्शन एंड आईटीएफ खत्म करिए, उसके बाद कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी खत्म करिए, एंड यहाँ पे एओडी। अच्छा, कुछ बच्चे कहेंगे कि सर मैं और क्या करूं, और आप कुछ कर नहीं पाओगे। इसी के अंदर देखिए, जैसे इसके अंदर 27 क्वेश्चन कराए गए हैं, इसके अंदर 50 क्वेश्चन कराए गए हैं, रिलेशन फंक्शन एंड आईटीएफ में भी 50 क्वेश्चन कराए गए हैं, ठीक है ना, मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स के अंदर भी 50 क्वेश्चन कराए गए हैं। तो अपने आप में ही ये इतने सारे क्वेश्चंस हैं कि बस आप यही कर लो तो बहुत है, ठीक है। और जैसे जैसे आप ये खत्म करते चलोगे, आपको इसी सीरीज में, बोर्ड मैराथन सीरीज में ही आपको आगे के चैप्टर जैसे सेवन यहाँ मिल जाएगा, एट नाइन ट्वेल्व एक वीडियो में मिल जाएगा, टेन एलेवन एक वीडियो में मिल जाएगा, और थर्टीन आपको एक वीडियो में मिल जाएगा। बस 24 घंटे अपने ऊपर एहसान कीजिए, विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन पढ़िए। ये जो सीरीज़ है मैंने आपको बता दी है, इसके ऊपर आप रिलाई करिए। और हर क्वेश्चन बहुत ही, जिसे कहते हैं ना, फोकस के साथ सेलेक्ट किया गया है इन सीरीज़ में, जिससे कि कोई भी क्वेश्चन जो है आपका वो ऐसा नहीं है जो ऐसे ही रैंडमली उठा लिया गया है, बहुत समझ से उठाया गया है कि अगर ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में नहीं आया तो इसके जैसा आएगा तो बच्चा कर देगा।
और वो क्वेश्चन लिए गए हैं जो प्रीवियस ईयर्स में कई कई बार रिपीट हो चुके हैं। अक्सर करके आपके प्री बोर्ड्स में ही पूछे जाते हैं, बोर्ड्स में ही पूछे जाते हैं, आपने वो फील होंगे आपको जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। तो बस ये आपको करना है बच्चों, that's it from my side. कोई भी कमी होगी इस वीडियो में, मेरे सुझाव में, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। तो जो भी कमी होगी वो मैं आगे की वीडियोस में उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो है आपको सुझाव दूंगा। ठीक है, thank you very much, love you all, bye bye.